दोस्तों, गुड़हल के पौधे की जो पत्तियाँ हैं, क्या वाइट हो गई हैं, यानी सफ़ेद हो गई हैं? इसकी मतलब यही होता है कि आपका पौधा बहुत ही बम्पर बीमार हो चुका है। तो देख सकते हैं पौधे की जो पत्तियाँ हैं बिल्कुल नस नस दिख रहा है, ऐसा लग रहा है इसकी नसें दिख रही हैं। अगर इसका समय रहते आप इलाज नहीं करेंगे तो यह पौधा धीरे धीरे करके मर जाएगा। यह ऐसा होता क्यों है? क्योंकि इस यह पौधा जो है कंटिन्यू बारिश होने के कारण इसमें जड़ों का निर्माण बंद हो गया है, जिसके कारण यह पौधा मल्टीविटामिन्स की कमी का शिकार हो गया है और धीरे धीरे करके यह पौधा अपना ओरिजिनल कलर गंवाते गंवाते उसके बाद कुछ दिन बाद यह पौधा धीरे धीरे करके डेड हो जाएगा। अगर समय रहते इसमें उचित खाद वगैरह नहीं पड़ेगा तो इस पौधे को कोई बचा नहीं सकता है। यह समस्याएँ अक्सर हाइब्रिड गुड़हल में ही देखने को, जानने को मिलती हैं। तो जो भी हाइब्रिड कैटेगरी के पौधे होते हैं, सारे पौधों में जो मैं आज खाद शेयर कर रही हूँ, उस खाद को अगर डाल देंगे तो पौधा की जो पत्तियाँ हैं ये वाइट होनी बंद हो जाएँगी। ये नॉर्मल चीज़ नहीं है। एक नॉर्मल पीलापन आना अलग चीज़ होती है और ये ये अलग है, ये बीमारी का शिकार है। तो देख सकते हैं आज इसी पौधे का मैं ट्रीटमेंट करने जा रही हूँ तो इसकी पत्तियाँ देखिए बिल्कुल वाइट हो चुकी हैं और अगर मैं समय रहते इसका इलाज नहीं करूँगी तो मेरा पौधा बच नहीं पाएगा, मर जाएगा। तो आपका भी पौधा अगर ऐसे ही बीमार पड़ा है तो उसको समय रहते आप इलाज कर दीजिए, नहीं तो पौधा बहुत ही जल्दी मरने के कगार पे पहुँच जाएगा। मरने के कगार पे क्या, वो मर ही जाएगा, ठीक है। तो समय रहते इलाज करना बहुत ज़रूरी है। तो इलाज करने से पहले ज़रूरी कुछ काम है उसको कर लेना चाहिए, तब जाके जो खाद डालेंगे वह सूट करेगा। तो बता दें कि अगर आप चेक कर लीजिए कि पौधे का ड्रेनेज सही है कि नहीं है। कभी-कभी पौधे का ड्रेनेज बंद हो जाता है, उसके कारण भी पौधा मल्टीविटामिन्स की कमी का शिकार हो जाता है, उसके बाद धीरे-धीरे पौधा मर जाता है, यानी कि पौधे की पत्तियाँ वाइट होने लगती हैं, उसके बाद धीरे-धीरे मर जाता है। यही इसकी पहचान है, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू मिट्टी में नमी बनने के कारण भी पौधा मल्टीविटामिन्स का शिकार हो जाता है, या तो कहिए कि पौधे की पत्तियाँ सफ़ेद होने लगती हैं, ये मरने की पहचान है पौधे की, ठीक है। तो इसको ठीक कैसे किया जा सकता है? अगर ठीक करने का एक उपाय यह है कि आप चेक कर लिए रूट बाउंड होगा तो उसको फिर से दोबारा रिपोर्टिंग कर दीजिए। अगर रूट बाउंड नहीं है तो उसमें भैया उचित पोषक तत्व आप डालेंगे तो पौधा धीरे धीरे करके सही हो जाएगा। उसको कम से कम दस दिन लगेगा, ग्यारहवें दिन देखिएगा पौधा अपने उचित कलर में आना शुरू हो जाएगा। उचित कलर का मतलब होता है जो लाइट ग्रीन हुआ है वह डार्क ग्रीन में परिवर्तित हो जाएगा। इसका मतलब है कि दस दिनों में थोड़ी थोड़ी उसमें जड़ आने लगेंगी। जब जड़ बननी बंद हो जाती हैं तब यह समस्याएँ उत्पन्न होती हैं।
तो खाद डालने से पहले मिट्टी की खुदाई प्रॉपर तरीके से कर दीजिएगा। अगर उसमें कोई घास वगैरह जमी हो तो उसको निकाल के फेंक दीजिएगा, या पौधे की एक्स्ट्रा एनर्जी को ले लेती हैं और पौधे को थोड़ा सा दिक्कत होने लगती है। अगर पौधे के ऊपर कोई पीली पत्तियाँ हों, सूखे ब्रांच हो तो उसको कट करके भी निकाल दीजिएगा, ताकि पौधा अपनी पूरी ताकत लगाए अपने को विकास करने में, न कि इन सब चीज़ों में अपनी ताकत को लगाए। तो देख ही सकते हैं कि इसी में मैंने एक देसी लगाया और एक हाइब्रिड लगाया हुआ है और वो पौधा बीमार है। तो खाद मैंने ये लिया है, सड़ी हुई गोबर की खाद ली है, जिसको डालते ही मेरा पौधा बहुत अच्छा हो जाएगा। मैंने आज ढेरों खाद लिया हुआ है डालने के लिए। तो ये सड़ी हुई गोबर की खाद है जिसमें मल्टीविटामिन्स मिलते हैं, ये बहुत ही ताकतवर खाद होती है। उसके बाद मैंने पोटास लिया हुआ है। पोटास लेने से ये फ़ायदा होता है कि जो पत्तियों का सिकुड़ापन रहेगा वो दूर हो जाएगा, पत्तियों का जो कलर गायब हुआ है वो सही हो जाएगा और जड़ों का निर्माण बंद हुआ है वो बनना शुरू हो जाएगा, पत्तियाँ अपने ओरिजिनल कलर में आ जाएंगी। उसके बाद मैंने केचुए की खाद ली है ताकि मिट्टी को थोड़ी ताकतवर हो जाएगी, केचुआ उत्पन्न होंगे तो, आज जब मिट्टी ताकतवर होगी तो मेरे पौधे अच्छे से विकास करेगा। और उसके बाद मैंने मल्टीविटामिन्स और डीएपी के बीस दाने लिए हैं और ये मैंने फंगिसाइड पाउडर लिए हैं और सबको मैंने अच्छे से मिला लिया है और मिलाने के बाद तब जाके मैं पौधों में डालूंगी। तो आप भी ऐसे ही खाद को अच्छे से मिला लीजिएगा। उसके बाद मिलाने के बाद पौधों में चारों तरफ से ऐसे डाल के उसके बाद फिर हाथों से मिलाइएगा। उसके बाद तब उसमें कोई प्रक्रिया वगैरह करिएगा। तो देख सकते हैं कि मैं कैसे मिला रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें केचुए की खाद और गोबर की खाद भी ऊपर से मिलाकर और अच्छे से हाथों से फेंट कर उसके बाद तब जाके मैं उसमें पानी डालूँगी। आप चाहें तो इसमें फिटकरी का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें कुछ समय पहले फिटकरी का टुकड़ा भी डाला था, वो गला नहीं है। अभी मैं दिखाऊंगी कि इस मिट्टी में मुझे खुदाई के दौरान प्राप्त हुए हैं। ठीक है, तो मैंने गोबर की खाद भी अच्छे से इसमें मिला दी है और मिलाने के बाद इसमें भरपूर मात्रा में मैं पानी डालूंगी ताकि पानी और पाते ही जो भी खाद वगैरह है अच्छे से गल जाए और 10 दिन में एकदम फास्ट ग्रो हो, हो जाए पौधा। ठीक है, तो आप भी ऐसे करिएगा। तो देखिए मैंने फिटकरी के टुकड़े को इसी में दफनाया हुआ था और ये फिर से निकल गया। ये बहुत बड़ा मैंने डाला था तो थोड़ा सा गल चुका है। तो आप भी फिटकरी का टुकड़ा भी इसमें दबा सकते हैं, अगर नहीं डाला है तो फिटकरी का टुकड़ा भी ले लीजिएगा। ठीक है, तो इन सब खादों को डालने के बाद आपको मैं गारंटी दे रही हूँ कि 10 दिन में जो पत्तियाँ सफ़ेद हुई हैं वह फिर से दोबारा हरा हो जाएंगी और डार्क कलर की हो जाएंगी, उनकी नसें दिखनी बंद हो जाएंगी, भरपूर इसमें फूल आएंगे, कलियां फूल बनने के बाद ही गिरेंगी। तो देख सकते हैं कि मैंने इसमें भरपूर मात्रा में पानी वगैरह भी डाल दिया। तो अगर आपने नहीं डाला है तो पानी वगैरह ज़रूर डाल दीजिएगा। और पौधे को छः घंटे की सनलाइट ज़रूर दिखाइएगा, क्योंकि सनलाइट का दिखना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर सनलाइट नहीं दिखेगा तो पौधा ख़राब हो जाएगा। तो आज मैंने ढेरों पौधे में अपने सब में खाद ऐसे ही देखिए मैंने डाला है। तो आज सब में मैंने फंगिसाइड एक एक चम्मच के करीब डाला है और एक दिन और मैंने डीएपी के कुछ दाने सब गमलों में दबाए थे। तो आप भी ऐसे सब गमलों में फंगिसाइड इस समय डाल दीजिएगा, क्योंकि मानसून का सीज़न चल रहा है तो पौधे बहुत जल्दी बीमार पड़ जाएँगे। तो उससे पहले ही एक एक खाद करके एक एक बाई दुबाई करके डाल दीजिएगा ताकि पौधे सब स्वस्थ रहें। तो वीडियो पसंद आए तो please like, subscribe, comment and share. Thank you for watching. Bye friend.